कितना सुंदर श्लोक है, बताइए आप। और जिस दिन जब हम इस मनोस्थिति में आते हैं, जितनी ऐसी भावभूमिका हमारी बनना शुरू हो जाती है कि शरीर तक नजर नहीं जाती है, शरीर के भीतर जो चैतन्य आत्मा है, शरीर के अंदर जो तपस्या और त्याग और श्रद्धा और भक्ति के प्रति समर्पण की जो भावना है, वो भावना कैसी है? आग है आग, जैसे आग की एक चिंगारी, जैसे आग की एक चिंगारी पूरे जंगल को जला के राख कर देती है, ऐसी भक्ति का एक क्षण, श्रद्धा का एक लम्हा, समर्पण और सेवा का मात्र मात्र एक सेकंड आपके अरबों खरबों जन्मों के पापों को जला के सत्यानाश और राख कर देता है। ऐसा बड़ा भारी जंगल, इतना बड़ा भारी जंगल, कई किलोमीटर तक फैला हुआ जंगल, लेकिन एक चिंगारी ही काफी है। बड़े भारी जंगल को जला के राख करने के लिए मात्र एक चिंगारी ही काफी है। ऐसे ही जन्मों जन्मों के पापों को जलाने के लिए मात्र दर्शनम जिनेन्द्राणाम साधु नाम वंदनेन च, मात्र वंदना ही पर्याप्त है, मात्र वंदना ही पर्याप्त है, मात्र दर्शन ही पर्याप्त है। अगर और कुछ हो गया फिर तो वाह, बल्ले बल्ले, सोने में सुहागा। आज हम बैठे इन चरणों की अर्चना करने के लिए। चौक मंदिर जी का, भोपाल का इतना प्यारा प्रांगण, इतना प्यारा दृश्य, कितना प्यारा दृश्य है। कुछ धर्म के पिपासु है, कुछ ऐसे समदृष्टि भव्य जीव। कौन? आप खुद। धन्य होती वो धरती, धन्य होती वो धरती जिस धरती पर भगवान के भक्त पैदा होते हैं, और उससे भी ज्यादा धन्य होती वो धरती इस धरती पर कौन पैदा होते हैं? तपस्या और त्याग करने वाल, वाले मुनियों की राह में चलने वाले जो श्रावक होते हैं, उनके पीछे पीछे उनकी भक्ति में धन्य होती वो माँ और वो बाप, धन्य होती वो जननी, धन्य होते माता पिता जिनके घर में कोई भक्त पैदा होता है, तपस्वी पैदा हुआ। मीरा कहती है, क्या मीरा कहती है? सबसे ऊंची प्रेम सगाई, सबसे ऊंची प्रेम सगाई गुरु चरणों से, मां जिनवाणी से।
तीन लोक की नाथ से जब दिल के तार जब जुड़ जाते हैं तो इससे ऊंचा कुछ नहीं हो सकता है। कितनी ऊंची बात है, कितनी श्रेष्ठ बात है, बताइए। हर धर्म के अंदर ये फरमाया गया, कह गया, बताया गया है। जैन धर्म के अंदर भी और वैष्णव परंपरा के अंदर भी तकरीबन सभी प्राचीनतम धर्मों ने एक ही बात बोली है। कौन सी बात बोली है? जो बाहर के तपस्वी हैं, जो बाहर के त्यागी हैं, ये बाहर के त्यागी आपके भीतर के जन्मों जन्मों के सोए हुए, खोए हुए, भीतर खोए हुए तपस्वी को जगाने के लिए बाहर का तप के निमित्त बन जाया करता है। नाचने वाला अपने ही मन से नाचता है, नाचने वाला अपने ही मन से नाचता है, लेकिन शादी का माहौल हो, कोई डेक फेक बज रहा हो और लोग नाच रहे झूम रहे हो, तो उस मौके पर नाचना बड़ा आसान हो जाता है। कोई, कोई बंद कमरे में है, अकेला व्यक्ति कोई बैठा हुआ है, बेचारा टू-, दिल का दिल टूट गया उसका, उदास सा निराश सा है, पत्नी बच्चे सबने धोखा इस इंसान को दिया है। हम उम्मीद करें, हम सोचे इस इंसान नाचेगा ना, नहीं नाच पाएगा। बाहर का माहौल भी जरूरी होता है। तो जो व्यवहार में जिसे हम कहते हैं वो बाहर का माहौल होता है, जिसे हम निश्चय बोलते हैं वो भीतर का माहौल होता है, और दोनों एक साथ चला करते हैं। पर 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 में अंतर होता है। क्या? पर और पर में अंतर होता है। श-, निश्चय की बात की जाए, समय सार की बात की जाए, जैसा मैंने बताया था आपके सामने, कैसा कि पत्नी भी पर है और वेश्या भी पर है, लेकिन दोनों में जमीन आसमान का अंतर है। ऐसे ही जिनवाणी भी पर है और, और ये गृहस्थी के काम भी सारे पर हैं, दूसरे हैं, लेकिन फिर भी जमीन आसमान का अंतर है। आचार्य को मालूम था ये गृहस्थी जीव है, ये गृहस्थी जीव एक कोई न कोई क्रिया तो करेगा, कोई न कोई क्रिया तो ये जीव करेगा ही करेगा, कुछ न कुछ क्रिया तो यहाँ से होने ही वाली है। तो बजाय पाप वर्धिनी क्रिया के, बजाय पाप बढ़ाने वाले काम के, ये शुभ काम करे, ये शुभ क्रियाएं करे, देवगुरु शास्त्र की शरण में जाए, चरण में जाए। और ऐसा नहीं कि आधा घंटा एक घंटा हुआ पूजा पाठ हुई, भगवान खत्म, भगवान तुम्हारे, तुम तुम्हारे मंदिर के अंदर और हम हमारी दुकान के अंदर ना। ये जो सिद्धांत होते हैं, जो धर्म होते हैं, जो भगवान होते हैं, माँ जनवाणी होती है, ये जीवन की हर क्षण क्षण के लिए होती है। हर क्षण क्षण रहे ध्यान तुम्हारे चरणों में, क्षण क्षण ध्यान रहता है, क्षण क्षण ध्यान रहता है, क्षण क्षण शरीर कहीं जाए, शरीर कोई सी क्रिया करे, शरीर को हजार तरह की क्रियाओं को करना पड़ेगा, लेकिन मन के कोने के अंदर अंगारा कौन सा वाला अंगारा? जिस पर राख लगी हुई है। ऐसा अंगारे की तरह दिल के किसी कोने के अंदर श्रद्धा की ज्योत जग रही है, ज्ञान का प्रकाश फैल रहा है और तपस्या की सुगंध बिखर रही है। ऐसा भी जीवन में होना चाहिए। श्रद्धा तो कईयों के अंदर होती है, भक्ति तो कईयों के अंदर होती है, सेवा करने का सोच तो कई सारे लोग अपने दिलो दिमाग में पैदा, मुझे सेवा करने मुझे समय देना है, लेकिन सबका नसीब इतना जोरदार नहीं होता जो यहाँ पे आकर के बैठे। चाय तो ठेले पर भी मिलती है, चाय तो सड़क किनारे फुटपाथ के ठेले पर भी चाय बेचने वाला चाय बेच देता है, और चाहे तो प्रधानमंत्री आपको बुलाए, मुख्यमंत्री आपको अपने घर में भोजन के लिए बुलाए, चाय तो वही चाय, वही चाय वहां पर भी होती है, वही चाय यहां पर भी है। सड़क किनारे ठेले पर जो चाय बेच रहा है, लेकिन दोनों चाय चाय में जमीन आसमान का अंतर होता है। तो ऐसे ही एक स्वाध्याय तो वो होता है जो आप अपने मन से पढ़ लिया करते हैं, और एक स्वाध्याय वो होता है जो कोई त्यागी के मुंह से सुनने को मिला करता है। हम किस्मत वाले हैं। मैं अपने नसीब को धन्यवाद दूं। मैं मैंने अपने इस संन्यास जीवन के अंदर ऐसे महान महान तपस्वियों के चरणों में वंदन किया, उनके श्रीमुख से मुझे बहुत कुछ सीखने को, समझने को, सुनने को मिला। अच्छा, विद्यानंद महाराज कुछ दो तीन चार साल पहले नब्बे पंचानवे साल के दिगंबर मुनि जिंदगी भर समय सार में डूब गए, औरों को डुबो दिया। आचार्य गुरुदेव विद्यासागर जी महाराज, मैंने एक दिन बताया भी था, आधे घंटे तो लगातार मुझसे दीक्षा के पहले क्षुल्लक अवस्था में मैं चर्चा मुझसे करते रहे। कई बड़े मुनि सुधा सागर जी महाराज, मुनि प्रणान सागर, कई सारे बड़े बड़े दिग्गज धुरंधर ज्ञानी ध्यानी के चरणों में बैठ करके कुछ पाने का, सीखने का, समझने का मुझे मौका मिला। और जब पहुंचा, जब मैं पहुंचा गुरुदेव सुनील सागर जी महाराज के चरणों में, तो मुझे ऐसा लगा इन सारे त्यागियों ने, व्रतियों ने, ज्ञानियों ने, ध्यानियों ने मेरे जीवन को मंदिर जैसा बना दिया, और सुनील सागर गुरुदेव ने उस मंदिर पर शिखर बना दिया, कलश चढ़ा दिया और ध्वजा लगा दी। कोई तो क्षण ऐसा जीवन में पैदा होना चाहिए, कभी तो ऐसा आपके साथ में होना चाहिए, कभी तो ऐसा भाव आना चाहिए मुझे कुछ नहीं आता है, मैं कुछ नहीं समझता हूँ, जो है सो यही ज्ञानी, यही विद्वान है। जिस दिन बेटा ऐसा मान लेता है मेरी माँ में अक्ल नहीं है, जिस दिन बेटा ऐसा मान लेता बेटी से मेरा बाप तो मूर्ख है, उस दिन फिर क्या होता है, उच्छृंखल बन जाती बेटी। और फिर आप देखते हैं, सुनते हैं लव जिहाद में कि बीस टुकड़े कर दिए, पचास टुकड़े कर दिए, सौ टुकड़े कर दिए उसके।
सुनना, सुनना सीखो। क्या सीखो? सुनना सीखो। मजनवाणी को सुनना सीखो। अमृत है ये। बाहर जब अमृत नहीं बरसता है, बाहर जब बरसात नहीं होती है, लोग कितने आकुल व्याकुल होते हैं, इंसान आकुल व्याकुल हो जाते हैं, पशु पक्षी आकुल व्याकुल हो जाते हैं, पूरी दुनिया आकुल व्याकुल हो जाती है। उससे भी ज्यादा आकुलता, व्याकुलता, तकलीफ, परेशानी, बेचैनी, छटपटाहट और घबराहट किसी चीज को तब होती है जब गुरुदेव के दर्शन मिले, जब मुनिराज के मुंह से जिनवाणी को, इस पवित्र ज्ञान के झरने को अपने ऊपर क्या क्या सुंदर सीन होता, कभी कल्पना करिए। ऐसा बरसात का सीजन, झरना गिर रहा है और दो चार बच्चे होते, दो चार लोग होते हैं, वो खड़े हो जाते हैं। अरे झरने की बात तो छोड़ो, जब आप गर्मी के मौसम में अपने बाथरूम में शावर के नीचे खड़े हो जाते हो तो बताओ कितना अच्छा लगता है आप लोगों को, कितना अच्छा लगता है। इस संसार के भोग और विलास तो हर जन्म में मिले हैं और मिलते रहेंगे, लेकिन कभी ऐसा भी होना चाहिए, पैसे के पीछे पागल होने वाले हजारों लोग हैं, शोहरत के पीछे, सम्मान के पीछे पागल होने वाले हजारों लोग, करोड़ों लोग, दुनिया भरी पड़ी है ऐसे लोगों से, लेकिन जिनवाणी के लिए, तपस्या और त्याग के लिए पागलपन वो सबके नसीब में नहीं होता है। अब जब पागलपन की बात चली है तो मुझे छोटा सा चुटकुला मुझे याद हो, याद आ गया। पत्नी बोलती पति देव से, सुनते हो जी, मैंने इंटरव्यू दिया था पिक्चर के अंदर, मेरा सिलेक्शन हो गया है, पिक्चर में मुझे भी रोल करने का मौका मिलेगा। पति खुशी से पूछता, अच्छा पिक्चर में रोल करोगी? बोले हाँ। बोले क्या रोल मिला है? पत्नी बोलती, पगली का रोल मुझे मिला है, एक पागल महिला का मुझे रोल मिला है। ये पत्नी पूछती है, अच्छा तुम बताओ कि मैं कौन सा मेकअप करूं मैं पगली दिखने के लिए, तो कौन से कपड़े पहनूं? पति बोलता है जरूरत नहीं, जैसी वैसे ठीक है, यही कपड़े ठीक है, यही मेकअप ठीक है, एक्स्ट्रा करने की जरूरत नहीं है। आप कितने सुंदर बन के बैठ जाओ, कितना मेकअप कर लो, आप कितनी दौलत शोहरत कमा लो, कई सारे लोग एक, एक इशारा करेंगे, बस खेल खत्म। उन्होंने बोल दिया ये पगल है, ये इसमें अक्ल नहीं, इसमें बुद्धि नहीं है, ये तो ऐसा ही है, तो ऐसा ही है, ऐसा ही है ये तो, क्योंकि कितना बुद्धिमान मानो अपने आप को। लेकिन कई सारे लोग इसी समाज में, इसी परिवार में, इन्हीं आसपास के गलों में आपको पागल और मूर्ख और बुद्धू समझते हैं। दुनिया ने कितना बुद्धू समझा है, दुनिया ने कितना पागल समझा है, छोड़ो ना। माँ जिनवाणी बोलती है, तुम चाहे कैसे भी हो, तुम कैसे हो, तुम चाहे कैसे भी हो, लेकिन मेरी नजर में तुम कौन हो? मेरी नजर में तुम एक ऐसे अंगारे हो, ऊपर भले राख है लेकिन भीतर प्रकाश है, ज्योति है। और जो गुण उस खूब सारी आग में है, वही गुण एक चिंगारी के भीतर भी है। तुम राख लगे इंसान हो। और जब कोई सज्जन धर्मात्मा श्रावक जब कपड़ा लेता है और भगवान की मूर्ति का मार्जन करता है, मूर्ति पर यहाँ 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 वो कपड़े को फेरता है, तो मुझे ऐसा लगता है, तो मैं सोचता हूं कि हे परमात्मा, ये आपकी मूर्ति पर कपड़ा नहीं फिर रहा है, ये अपने आत्मा रूपी अंगारे पर जो राख लगी उस राख को ये हटा रहा है, हटा रहा है। कोई तो क्षण ऐसा होना चाहिए, कुछ तो आपके जीवन में ऐसा होना ही चाहिए। होगा, जरूर होगा, जरूर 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 होगा। बस लगे रहो, भिड़े रहो, लगे रहो मुन्ना भाई, लगे रहो, लगे रहो। एक दिन तो बदली यार बरसेगी, एक दिन तो बदली बरसेगी। बैठे रहो समुद्र के किनारे, कोई तो लहर आएगी जो आपको भिगो जाएगी, जिसमें भीग करके आपका तन मन बिल्कुल जिसे नहाया हुआ ऐसे हो जाएगा। समुद्र में नहाओगे तो संभव है वो खारापन, वो खारा पानी आपके शरीर को मैला कर दे, आपके शरीर को और ज्यादा अशुद्ध कर दे, आपके शरीर को और ज्यादा गंदा कर दे। समुद्र का पानी या कोई विशेष किसी नदी का, किसी विशेष कुएं का पानी आपके शरीर को और ज्यादा मैला भी कर सकता है, लेकिन वो जल क्या, जिन गंगा वीर हिमाचल ते निकसी, कौन सी गंगा? वो जल मुखचंद्र ते अमृत झरे, वो जल, वो ज्ञान का जल, वो ज्ञान रूपी गंगा जो मुनिराजों के मुख से प्रवाहित होती है, वो गंगा जब जीवन में अवतार लेती है, वो गंगा जब जीवन में आना शुरू होती है तो जन्मों जन्मों का कचरा अरबों खरबों से भी अरबों खरबों गुना ज्यादा, उससे भी अरबों खरबों गुना ज्यादा जन्मों का कचरा माँ एक सेकंड के अंदर बह जाता है, खत्म हो जाता है। जैसे जब भयंकर बाढ़ आती है, जब भयंकर भूकंप आता है, जब भयंकर तूफान आता है, कुछ सालों पहले आया था सुनामी, वो तो बहुत पुरानी घटना घट गई। उसके बाद में फिर ढेर सारे तूफान, कुछ तूफान समुद्र के अंदर आते हैं, कुछ तूफान धरती पर आते हैं। हर एक तूफान बड़ी बड़ी बिल्डिंगों को धराशायी कर दिया करता है। ऐसी एक भक्ति का तूफान भी आना चाहिए, एक ज्ञान का तूफान भी आना चाहिए, एक तप और त्याग का तूफान भी आना चाहिए। मुझे खुशी सौभाग्य है, न चौक में भोपाल में चौमासा हो रहा है, कई सारे धर्मात्मा श्रावक श्राविकाएं ऐसे हैं जो अष्टमी के दिन, चौदस के दिन, और जब माना है तब, जब जी हो जाए तब दुनिया भर के उपवास करते हैं, दुनिया भर के एकासन, दुनिया भर के त्याग करते रहते हैं। कई श्रावक श्राविकाएं तो ऐसे हैं कि मुनिराजों से बढ़कर श्रेष्ठ है, महान है।
इतनी उनकी इतनी ऊंची सोच है, उनके इतने ऊंचे विचार है उनके। वसुधैव कुटुंबकम, सारे मुनि महाराज मेरे हैं, सारे पिच्छीधारी मेरे हैं, एक भी पिच्छीधारी भूखा नहीं रहना चाहिए। मैं भले मर जाऊं, भले मेरे घर में खाने को तो रोटी ना हो, दो गेहूं के दाने ना हो, पर त्यागियों का पेट भरते रहना चाहिए, भरते रहना चाहिए। महाराज जी, कई महिलाएं पुरुष ऐसे हैं, मुझे बताया अमुक तमुक के बारे में, जहां जाता हूं दो चार परिवार मिल जाते हैं, महाराज जी कोई से मुनि महाराज आए, कोई से ब्रह्मचारी तक चले आए, इनको बोल दो मुनि महाराज आए हैं। आधे घंटे के अंदर, एक घंटे के अंदर पूरा चौका तैयार हो जाता है। आज भी हैं ऐसे धर्मात्मा श्रावक श्राविकाएं, उनके दम पर धर्म की बिल्डिंग खड़ी हुई है। धर्म की बिल्डिंग को खड़ा करने के लिए, धर्म की इमारत के नींव के पत्थर हैं वो सारे लोग जो हर समय, चाहे प्रवचन हो, चाहे स्वाध्याय हो, चाहे वैयावृत्ति हो, चाहे आहार दान हो, चाहे पूजा हो, चाहे अभिषेक हो, चाहे विधान हो, कोई सा मंडल विधान हो, हर समय डटे रहते, खड़े रहते, आगे खड़े रहते हैं। पत्नी बाद में, बच्चे बाद में, परिवार बाद में, सबसे पहले धर्म। और जिस दिन ऐसी बुद्धि हो जाती है उसका फल भी उतना जोरदार रूप से मिलता है। दुनिया बेचारी मक्खी उड़ा रही होती है, और ये सेठ जी बिना हाथ पैर हिलाए अपने आप पैसा आते रहता है, डेड इनकम सोर्स। नंद्र जी में था मैं अभी, नंद्र जी में था तो बड़ा प्यारा ग्रंथ मुझे दिखाई दिया, क्या नाम था? शांतिनाथ महामंडल विधान। कई बार आपने ग्रंथ को देखा होगा, आपने ये विधान कई बार किया भी होगा। चिंतन पैदा हुआ, मंडल यानी क्या? मंडल का एक अर्थ कुत्ता भी होता है।